नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल Jyotish Granth Ganga में। शनिवार की रात चुपचाप फेंक देना यहाँ पर पांच काली मिर्च जीवन के हर कष्ट से मिल जाएगी आपको मुक्ति। शनिदेव जी की कृपा से आपके जीवन में होगी धन की वर्षा। अगर आप अपने जीवन में चल रही हर प्रकार की समस्या, परेशानी, दुख से मुक्ति पाना चाहते हैं और अगर आप चाहते हैं कि आपकी किस्मत और भाग्य बदल जाए, आपका साथ दे, तो शनिवार की रात सिर्फ काली मिर्च का उपाय कर लीजिए, जिसके बारे में हमारे धर्मशास्त्र में वर्णन है। ज्योतिष शास्त्र में कहा गया है काली मिर्च शनि ग्रह का कारक वस्तु होती है। अगर आपके जीवन में आप शनि दोष से परेशान हैं, आपका घर का वास्तु दोष ठीक नहीं है, तो दोस्तों मान के चलिए कि जीवन में शनि ग्रह अच्छा नहीं चल रहा है। काली मिर्च शनि ग्रह से जुड़ी हुई होती है और अगर आपने काली मिर्च का उपाय शनिवार की रात किया तो यकीन मानिए इसका आपको पलट करके करोड़ों गुना फायदा मिलेगा। यह सत्य है, बिना मेहनत किए धन कमाने की बात सोचना व्यर्थ है, मगर कभी कभार चमत्कार होते हैं, अचानक ही धन की प्राप्ति भी होती है। फिर चाहे अचानक बहुत अच्छी नौकरी मिल जाए या आपकी सैलरी बढ़ जाए या फिर बिजनेस में तेजी आ जाए और बेशुमार आपको धन की प्राप्ति हो जाए। अगर आप भी चाहते हैं कि आपके जीवन में ऐसा चमत्कार हो तो आज इस वीडियो में बताए हुए उन उपायों को कर लीजिए जो आपको काली मिर्च के द्वारा शनिवार के दिन करना है, और आप अपने जीवन में देखेंगे कि आपको एक पॉजिटिव और चमत्कारी बदलाव देखने को मिलेगा। न केवल आपको काली मिर्च के उपाय करके अपने जीवन में हर प्रकार की परेशानी, समस्याओं से मुक्ति मिल जाएगी। शनि देव जी की कृपा से आप अपने जीवन में देखेंगे कैसे आपको सुख, समृद्धि, धन, दौलत, ऐश्वर्य की प्राप्ति होगी। दोस्तों ध्यान रखिएगा, काली मिर्च का उपाय शनिवार के दिन किया जाता है तो ये कभी भी खाली नहीं जाता है, बल्कि काली मिर्च का उपाय करके आप अपने जीवन में अपने भाग्य और किस्मत का साथ पा सकते हैं। देखिए दोस्तों, आपके जीवन की कैसी भी मनोकामना हो, आपके जीवन की कैसी भी परेशानी हो, हर चीज का निवारण आपको शनि देव के पास ही मिलेगा, क्योंकि शनि देव जी के हाथों में आपके शनि ग्रह का नियंत्रण होता है। शनि ग्रह एक उग्र ग्रह माना जाता है। जिस व्यक्ति का शनि ग्रह अच्छा नहीं होता है वह व्यक्ति अपनी जीवन में चाहे जितनी भी मेहनत कर ले, कितना भी परिश्रम कर ले, कभी भी उसका कुछ भी नहीं हो सकता है, वह कभी भी आगे नहीं बढ़ सकता है। लेकिन अगर किसी व्यक्ति का शनि ग्रह मजबूत है और वह व्यक्ति गलत निर्णय भी लेगा, उस निर्णय से भी उसको फायदा पहुंचता है। हमारे धर्मशास्त्र में कहा गया है कि shanimaharaj जी की कृपा जिस व्यक्ति को भी मिल जाती है उस व्यक्ति को करोड़पति बनने से कोई नहीं रोक पाता है। लेकिन अगर shanimaharaj की गलत दृष्टि किसी व्यक्ति पर पड़ जाती है तो वो करोड़पति व्यक्ति।
तुरंत ही भिखारी बन जाता। इसलिए दोस्तों बहुत से लोग जो होते हैं वह साढ़े साती और ढैया से डरते हैं। यह वह दोष है जो shanimaharaj जी की गलत दृष्टि की वजह से किसी भी व्यक्ति के जीवन आ जाते हैं। और अगर आपके जीवन में मान लीजिए आपने ऐसी कोई गलती कर दी थी जिसकी वजह से shanidev आपसे रुष्ट हो गए और आपके साढ़े साती चल रही है, ढैया चल रही है, या आपके ऊपर कोई भी ऐसा शनि दोष है, तो दोस्तों आज हमारे वीडियो में बताए हुए आप लोग kali mirch के वह उपाय कर लीजिए जिसके बारे में हमारे धर्मशास्त्र में वर्णन है। इन उपायों को करने के बाद में आप अपने जीवन में खुद देखेंगे कि कैसे चमत्कारी और पॉजिटिव बदलाव आएगा। इसलिए दोस्तों इस वीडियो को न केवल अपने लिए, अपनी परिवार के भले के लिए लास्ट तक, अंत तक देखिएगा, क्योंकि यह जो उपाय हम आपको kali mirch के बताने जा रहे हैं ये इतने ताकतवर उपाय हैं कि ये तुरंत ही आपको फायदा देंगे और आपके जीवन में हर प्रकार की परेशानियों से आपको मुक्ति मिल जाएगी। इसीलिए अगर आप भी चाहते हैं कि shanidev जी की कृपा आप पर और आपके परिवार पर सदैव बनी रहे, shanidev जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में धन की वर्षा हो, आप जिस कार्य को भी शुरू करें उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त हो, shanidev जी के वरदान से आप अपने जीवन में हर प्रकार की सफलता को प्राप्त करें, तो पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ पहले तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में तुरंत लिख दीजिए जय Shani Dev Maharaj जी की। और एक काम कीजिए, कमेंट बॉक्स में अपनी राशि डाल दीजिएगा। आपकी राशि के अनुसार ऐसा कोई उपाय होगा, इसको करके आपको कोई फायदा पहुंच सकता है तो वह हम आपके कमेंट के रिप्लाई में बता देंगे। इसलिए दोस्तों सबसे पहले तो आप वीडियो लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में अपनी राशि डालना मत भूलिएगा। देखिए दोस्तों अब आपको हम kali mirch के उन उपायों के बारे में बताने जा रहे हैं जिन उपायों को करके आपके जीवन में आपको पॉजिटिव बदलाव देखने को मिलेगा। लेकिन एक बात का ध्यान रखिएगा, kali mirch का उपाय तभी फायदा देता है जब आप लोग नियम पूर्वक करते हैं। नियम के बिना आप इन उपायों को करेंगे आपको कोई भी फायदा नहीं मिलेगा। इसलिए बहुत ध्यान से सुनिएगा आपको कौन-कौन सा हम आपको उपाय बता रहे हैं, शनिवार के किस मुहूर्त पर आपको यह उपाय करना है। इसलिए दोस्तों आपसे निवेदन है कि अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दें। पहला उपाय है आर्थिक कष्टों से मुक्ति पाने का महा उपाय। दोस्तों मान लीजिए आपने कोई कर्ज लिया था तो ये आपको भी पता होगा, कर्ज के चलते आप लोग ना खाना ठीक से खा पा रहे होंगे, ना आपको नींद आती होगी। दूसरी तरफ अगर आपके जीवन में अगर पैसा नहीं आ रहा है, पैसा टिक नहीं रहा है, तो भी आप बहुत परेशान होंगे। तो अगर आप आर्थिक कष्टों से परेशान हैं और आप चाहते हैं कि आपको आर्थिक कष्ट से मुक्ति मिल जाए तो यह उपाय कीजिए जो आपको हम बता।
रहे हैं। देखिए, एक व्यक्ति के जीवन में आर्थिक कष्ट आते ही क्यों हैं? क्योंकि उसका शनि ग्रह बहुत ही कमजोर हो जाता है। और अगर आप चाहते हैं कि shanidev जी की कृपा से आपके आर्थिक कष्ट हमेशा के लिए खत्म हो जाए तो तीन शनिवार वह उपाय कर लीजिए जो हम आपको बता रहे हैं। सिर्फ तीन शनिवार आपको यह उपाय करना है और तीन शनिवार के बाद आपको shanimaharaj जी की कृपा ऐसे मिलेगी कि आपके आर्थिक कष्ट खत्म हो जाएंगे। आपने जो कर्जा लिया हुआ था, जिस कर्ज के बोझ में आप लोग दबते हुए चले हैं थे, वह कर्ज भी खत्म हो जाएगा। देखिए आपको क्या करना है। पहले शनिवार से आपको किसी भी शनि मंदिर जाना है और ये सूर्यास्त के बाद आपको सारे उपाय करने हैं। सूर्यास्त के बाद किसी भी शनि मंदिर जाइए। शनि मंदिर जाने के बाद सबसे पहले आपको वहां पर एक मिट्टी के दीपक में या पीतल के दीपक में सरसों का तेल लेकर के जाना है और वहां पर जलाना है। पूर्व दिशा में, पूर्व दिशा में जलाइए। shanimaharaj जी के सामने आपको नतमस्तक होकर खड़ा होना है। वहां पर ग्यारह बार शनि चालीसा का पाठ कर लीजिए। ग्यारह बार शनि चालीसा का पाठ करने के बाद आपको उसी जलते हुए दीपक में तीन काली मिर्चा डाल देनी है। यह उपाय आप लोग तीन शनिवार लगातार कर लीजिए। तीन शनिवार के बाद आपको shanimaharaj जी की वह कृपा मिलेगी कि आपके ऊपर कोई ऐसा दोष रखा हुआ था जिसके साथ आर्थिक कष्टों से परेशान थे, वह आर्थिक कष्टों से आपको और सबको मुक्ति मिल जाएगी। यह एक उपाय है दोस्तों जो प्राचीन काल के समय तक चला हुआ आ रहा है। आप भी करके देखिए और यकीन मानिए इस उपाय से आपको बहुत ही ज्यादा फायदा मिलेगा। दूसरा उपाय हम आपको बताने जा रहे दोस्तों वह है घर की बरकत का महा उपाय। ये एक ऐसा उपाय है जिसको आप करेंगे तो आपके घर की बरकत भी होगी, उन्नति भी होगी। आपके घर में मान लीजिए ऐसा कोई दोष है, नकारात्मक शक्ति है जिसकी वजह से आपके घर का माहौल अच्छा है, तो वह नकारात्मक शक्ति हमेशा के लिए चली जाएगी। देखिए दोस्तों, पूरे सप्ताह क्या होता है कि आप बाहर जाते हैं, आपके घर के मेंबर बाहर जाते हैं और जब वो आते हैं तो अपने साथ कुछ नकारात्मक शक्ति को ले आते हैं, जिसके वजह से आपके घर में माहौल बिगड़ जाता है। अगर आप चाहते हैं कि ये नकारात्मक शक्तियां आपके घर से हमेशा के लिए चली जाएं तो प्रत्येक शनिवार को सूर्यास्त के बाद घर के मुख्य द्वार के बाहर एक सरसों तेल का दीपक जलाइए। एक सरसों का तेल का दीपक जलाने के बाद आपको उसमें एक काली मिर्च बस डालनी है। काली मिर्च डालने से पहले आपको सिर्फ इतना बोलना है, जय shanidev जी की, इतना आपको बस बोलना है। और मान के चलिए पूरे सप्ताह shanidev जी की कृपा आपके घर पर बनी रहेगी। प्रत्येक शनिवार को अगर यह उपाय करते हैं तो दोस्तों।
यकीन मानिए आपका घर shanidev जी की कृपा में बना रहेगा। तीसरा उपाय है शनि दोष से मुक्ति पाने महा उपाय। दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि शनि दोष से आपको मुक्ति मिल जाए, जब जैसे मान लीजिए आपके साढ़े साती चल रही है चल रही तो आपको क्या करना है। देखिए दोस्तों, शनि दोष से वैसे मुक्ति तो नहीं मिल पाती, एक बात को समझ लीजिए, शनि दोष के प्रकोप को कम किया जा सकता है, ये बात ध्यान रखिएगा। हमारे धर्मशास्त्र में साफ साफ कहा गया है कि शनि दोष से कोई भी मुक्ति नहीं पा सकता है। अगर किसी व्यक्ति की साढ़े साती चल रही, किसी व्यक्ति की ढैया चल रही है तो उसको उसको झेलना ही पड़ेगा, लेकिन आप चाहे तो उसके प्रकोप को खत्म कर सकता। अब आप खत्म करना चाहते तो आपको क्या करना है, जब तक आपकी साढ़े साती चल रही है, जब तक आपकी चल रही है, एक काला कपड़ा लीजिए। काले कपड़े में आप लोग इक्यावन काली मिर्च डालिए। इक्यावन काली मिर्च पर ग्यारह रुपए डालिए। ग्यारह रुपए में, में दस रुपए का नोट होना चाहिए, एक रुपए का सिक्का होना चाहिए। इसको काले धागे से बांध करके पोटली बना लीजिए। शनि मंदिर प्रत्येक शनिवार को जाइए और इसी पोटली को किसी भी गरीब व्यक्ति को दे दीजिए। अगर आप प्रत्येक शनिवार को यही करना शुरू कर देंगे तो आपके जीवन में जो शनि दोष है उसका प्रकोप लगभग लगभग ना के बराबर हो जाएगा। अगर कोई व्यक्ति आपसे यह कहता है कि शनि दोष खत्म किया जाता है तो वह झूठ बोल रहा है। दोस्तों, हमारे धर्मशास्त्र में ऐसा कोई उपाय ही नहीं है कि शनि दोष को किया जा सके। हमारा चैनल आपको वही जानकारी देता है दोस्तों जो एकदम सटीक जानकारी होता है। हम आपको कभी भी बहकाते नहीं हैं। हम कोशिश यही करते हैं कि आपका भला हो सके, लेकिन आपसे निवेदन है वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। चौथा उपाय है बिजनेस को चलाने का महा उपाय। अगर आपका बिजनेस ठप पड़ा हुआ है, आपका बिजनेस नहीं चल रहा है, तो दोस्तों इसकी कई वजह हो सकता है। हो सकता है कि आपके किसी ने नजर लगा दी है, हो सकता है कि आपके बिजनेस पर ऐसा कोई दोष लग गया है जिसकी वजह से बिजनेस ठप पड़ गया है और आप चाहते हैं कि आपका बिजनेस चल पड़े, तो आपको क्या करना होगा। बहुत ही अच्छा सा उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं, बहुत ध्यान से सुनिएगा दोस्तों। देखिए, आपको बस यही करना है, शनि मंदिर जाना है। शनि मंदिर जाइए। सबसे पहले शनि मंदिर में जाने के बाद एक सरसों के तेल का दीपक जलाइए। एक सरसों तेल का जो दीपक जलाएंगे, ध्यान रखिएगा उसमें एक काली मिर्च डाल दीजिएगा। ये shanimaharaj जी के सामने करना है आपको। अब थोड़ा वहां से दूर हट जाइए। shanimaharaj जी की दृष्टि के सामने आपको एक काला कपड़ा लेना है। काले कपड़े पर आपको एक मुट्ठी काली मिर्च डालनी है। उसमें एक रुपए का ऐसा सिक्का डालना है जो कटा पिटा ना हो, एकदम चिकना सिक्का हो। एक रुपए के सिक्का को डालिए और ग्यारह लौंग डालिए। अब इस काले कपड़े की आप बना लीजिए पोटली। इस पोटली को आपने जो बनाया है इसको आपको शनिवार की रात को आपको यह।
उपाय करना है और इसी पोटली को तुरंत ही ले जाकर के अपने बिजनेस मतलब अपनी दुकान में जहां से आप पैसे का लेन देन करते हैं वहां पर ले जाकर के रख दीजिए। सिर्फ इतना उपाय आपको करना है। इतना उपाय अगर आपने कर लिया तो आपका बंद पड़ा बिजनेस shanimaharaj जी की कृपा से चल पड़ेगा। ये आज का नहीं, प्राचीन काल के समय का वह महासमय है दोस्तों जो आपके जीवन में बरकत आ सकता है और आपके बिजनेस को वापस से चला सकता है। तो तुरंत कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए जय shanimaharaj जी की। अब जो उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं वो है रोग मुक्ति का महा उपाय। अगर आपके घर पर कोई भी व्यक्ति बहुत बीमार है, वो इलाज करा करा करके थक गया है और वह चाहता है कि वह ठीक हो जाए, तो एक महा उपाय आप हमारे कहने से करवा लीजिए उस व्यक्ति से और वह बिल्कुल ठीक हो जाएगा। यह उपाय लगातार पांच शनिवार करना है। पांच शनिवार के बाद वह रोगी व्यक्ति shanimaharaj जी की कृपा से ठीक हो जाएगा। अब करना कैसे है इस उपाय को, इस बात को सुन लीजिएगा। देखिए, ये दिन के समय में भी किया जा सकता है, रात के समय में भी किया जा सकता है। तो यह उपाय करने के लिए आपको चाहिए ग्यारह काली मिर्च। जो भी व्यक्ति आपके घर में रोगी है उसके दाएं हाथ में ग्यारह काली मिर्च दे दीजिए, उसके बाएं हाथ में दे दीजिए रोटी। अब उस व्यक्ति से कहिए कि उस ग्यारह काली मिर्च को अपने सर के ऊपर से बाएं और से दाएं और लेफ्ट टू सात बार इस काली मिर्च को घुमाएं। सात बार काली मिर्च को घुमाने के बाद इस काली मिर्च को अपने घर के मुख्य द्वार के दूसरी तरफ कहीं भी फेंक दें और इस सात रोटी को किसी भी काले कुत्ते को खिला दें। यह उपाय पांच शनिवार कर ले वह रोगी व्यक्ति और पांच शनिवार के बाद वह व्यक्ति बिल्कुल ठीक हो जाएगा। आप जो हम आपको बताना रहे ये से मुक्ति पाने का महा उपाय। अगर आपको किसी ऐसी बीमारी ने जकड़ लिया है जिसका आप इलाज करा करके थक गए लेकिन आपको फायदा नहीं मिल रहा है, उल्टा आपका काफी रुपए खर्च होता हुआ चला रहा है, तो यह उपाय तीन शनिवार की जो आपको बताना रहे हैं, जो भी बीमारी आपको रखी है उस बीमारी से आपको मुक्ति मिल जाएगी। आपको बस क्या करना है, शनिवार की सुबह से लेकर के रात के बीच में पांच काले तिल के दाने लेना है, पांच घर पर बनवानी है, हर रोटी पर एक काले तिल का दान रख देना है और किसी भी काले कुत्ते को ये पांच रोटी खिलाते नहीं या उपाय कर लीजिए। आप लोग तीन शनिवार और तीन शनिवार के बाद आप खुद देखेंगे shanimaharaj जी की कृपा से आपकी जो बीमारी होगी वो आपको हमेशा के लिए छोड़कर के चली जाएगी और आप बिल्कुल स्वस्थ हो जाएंगे shanidev जी की कृपा से। दोस्तों, यह कुछ ऐसे उपाय थे जो आपके जीवन को बदल कर के रख सकते हैं। आशा है कि आज की इस प्रस्तुति में बताई गई जानकारी आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक अवश्य करें।